जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, मकर संक्रांति का त्यौहार हिंदू धर्म के प्रमुख त्योहारों में से एक है, जो सूर्य के उत्तरायण होने पर मनाया जाता है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि मकर संक्रांति साल 2022 में कब मनाई जाएगी, 14 जनवरी को या फिर 15 जनवरी को, और इसकी पूजा का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा। इसके अलावा हम बात करेंगे महापुण्य काल का समय क्या रहेगा और इसकी संपूर्ण पूजा विधि क्या है। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल World Best Magic को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, हिंदू धर्म में मकर संक्रांति के पर्व का विशेष महत्व है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार ये पर्व मुख्य रूप से सूर्य के उत्तरायण होने की खुशी में मनाया जाता है। इस दिन भगवान सूर्य की पूजा करने का विशेष महत्व है। ज्योतिष की दृष्टि से देखें तो इस दिन सूर्य धनु राशि को छोड़कर मकर राशि में प्रवेश करते हैं। कहा जाता है कि इस दिन भगवान सूर्य स्वयं अपने पुत्र शनि से मिलने जाते हैं। शनिदेव मकर राशि के स्वामी हैं, इसीलिए इसे मकर संक्रांति के नाम से जाना जाता है। आपको बता दें कि महाभारत में भीष्म पितामह जी ने अपना देह त्यागने के लिए इसी दिन को चुना था और इसी दिन गंगा जी भागीरथ के पीछे पीछे चलकर कपिल मुनि के आश्रम से होकर सागर में जा मिली थीं। दोस्तों, इस दिन रंग बिरंगी पतंग उड़ाने का भी विशेष महत्व है। इस दिन भगवान सूर्य की पूजा होती है। दोस्तों, मकर संक्रांति को स्नान और दान का पर्व भी कहा जाता है। इस दिन तीर्थों एवं पवित्र नदियों में स्नान करने से सभी कष्टों से मुक्ति मिलती है और इस दिन किया गया दान कई गुना होकर आपको फल देता है। दोस्तों, इस दिन सुबह जल्दी उठकर तिल का उपटन लगाकर स्नान किया जाता है और हो सके तो इस दिन गंगा स्नान या फिर किसी भी पवित्र नदी में स्नान करें, या जो भाई बहन घर पर ही हैं वह अपने नहाने वाले पानी में ही गंगा जल मिलाकर स्नान करें। तत्पश्चात सूर्यदेव को अर्घ अवश्य दें। इससे सूर्यदेव अति प्रसन्न होते हैं। आप सूर्यदेव को तांबे के लोटे में शुद्ध जल चढ़ाएं और इस जल में लाल फूल, लाल चंदन, तिल और थोड़ा सा गुड़ मिला लें और सूर्य को जल चढ़ाते समय सूर्य के मंत्रों का जाप करें। आप ओम घृणी सूर्याय नमः मंत्र का जाप करें। इसके साथ ही आप इस दिन श्री नारायण कवच या आदित्य हृदय स्त्रोत और विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करना बहुत ही उत्तम माना गया है।
इस दिन भगवान को आप तिल, तिल के लड्डू और खिचड़ी या लाल फल का भोग लगाएं और अगर हो सके तो इस दिन ब्राह्मण को भोजन जरूर करवाएं। दोस्तों, मकर संक्रांति हमारे लिए किसी वरदान से कम नहीं है। इस दिन राशि अनुसार जो भी व्यक्ति दान करता है उसे अश्वमेध यज्ञ के बराबर फल मिलता है। आपको बता दें कि मकर संक्रांति के दिन विशेषकर तिल, गुड़, खिचड़ी, वस्त्र या धन का दान करना चाहिए, या कुछ लोग खिचड़ी बनवा कर भी इस दिन बंटवाते हैं। ऐसा करने से पुण्य फल की प्राप्ति होती है। तो चलिए अब जानते हैं साल 2022 में मकर संक्रांति का पर्व कब मनाया जाएगा। तो आपको बता दें कि मकर संक्रांति 14 जनवरी 2022 दिन शुक्रवार को मनाई जाएगी और पुण्य काल का समय दोपहर दो बजकर तैंतालीस मिनट से लेकर शाम पाँच बजकर पैंतालीस मिनट तक रहेगा। इसकी कुल अवधि तीन घंटा दो मिनट की है और महापुण्य काल का समय दोपहर दो बजकर तैंतालीस मिनट से लेकर शाम चार बजकर अट्ठाईस मिनट तक रहेगा। इसकी कुल अवधि एक घंटा पैंतालीस मिनट की है और मकर संक्रांति का क्षण दोपहर दो बजकर तैंतालीस मिनट पर है। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।